और अब बात अलीगर्ण मुस्लिम युनिवर्स्टी की जहां एक आतंकी के लिए आजादी आजादी के नारे लगे हैं बताईए क्या अलीगर्ण मुस्लिम युनिवर्स्टी अलगाब वादियों का नया अड़ा बन गई है पहले जी एन्यू और अब एम्यू में आजादी के नारे कैसे लग गए एम्यू के पूफ चात्र और हिजबुल आतंकी मननानवानी के लिए चात्र आखिर मातम मनाने में कैसे जुट गए आतंकवादी मननानवानी से यारी, देश से घद्दारी नहीं चलेगी ये नारा सुना आपने और इस नारे की गून्च सुनी आपने ये वही नारा है जो देश तोड़ने वाले लगाते हैं ये वही नारा है जो कश्मीर में आतंकवादी लगाते हैं लेकिन ये नारा कश्मीर में नहीं लग रहा ये जगा है उत्तर प्रदेश कालीगा अलीगण की मुस्लिम यूनिवर्सिटी मुस्लिम यूनिवर्सिटी का कैनेडी हॉल कैनेडी हॉल के बाहर की ये वो जगा है जहां आजादी आजादी का शोर मचा ये वीडियो पुलिस के पास पहुँचा और इसकी जान जारी है तो क्या अलीगण मुस्लिम यूनिवर्सिटी में अलगावाद अपने पैर पसार रहा है क्या ये यूनिवर्सिटी अलगावाद का नया अड़्डा बनती जा रही है ऐसा दावा किया जा रहा है कि देश के खिलाफ बंदूक उठाने वाले आतंकी मननानवानी के लिए कल कुछ कश्मीरी चात्रों ने मातम मनाया और आजादी आजादी के नारे लगाए पहले जी एन्यू में आतंकी अफजल गुरू के समर्थन में नारे बाजी और आजादी के नारे पर बवाल हो चुका है अब आतंकवादी मननानवानी के समर्थन में शोक सभा और आजादी के नारे के वीडियो पर प्रशासन के कान खड़े हो गए है कुछ वीडियो आज हमारे संग्यान में आए हैं जिसमें कुछ देश विरोधी नारे लगाते हुए लोग रहे हैं इस ततिकों संग्यान में लेते हुए सिविल नाइस थाना चेतर से समंधित चौकी प्रभारी द्वारा दो नामजद व्यक्तियों के खिलाफ और कुछ अग्यात व्यक्तियों के खिलाफ ऐसे आपतिजनक नारे लगाये जाने के कारण उपर मुकदमा पंजीक रित कराए गया है देश की राजधानी दिली से करीब 200 किलोमीटर दूर यूपी के अलीगड में आखिर देश के दुश्मन के लिए शोक सभा क्यों हो रही है आखिर देश के अंदर देश विरोधी नारे लगाने की हिम्मत कैसे हुई आतंकी के मरने पर शोक सभा हो रही थी तो यूनिवर्सिटी प्रशासन क्या गुम्ब करनी नीद सो रहा था जम्मू कश्मीर के हंदवाडा में कल सुरक्षा बलों ने जिन दो आतंकियों को जहन्नुम पहुचा दिया उनमें से एक था मननानवानी वही मननानवानी जो अलीगर मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पीएच़डी रिसर्च स्कॉलर था हिजबल मुजाहिदीन के आतंकि मननानवानी के एंकाउंटर के खबर लगते ही देश का नमक खाकर घदारी करने वाले मननान के लिए मातम करने जुट गए जानकारी के मताबिक आतंकि मननानवानी के लिए एम्यू में पढ़ने वाले खरीब देड़ सो कश्मीरी छात्रों ने श्रद्धानजली सभा कायोजन किया ये तस्वीरें उसी श्रद्धानजली सभा की है कभी देश को बांटने वाले मुहमद अली जिन्ना की तस्वीर लगाने का मामला हो या देश के खिलाफ बंदूक उठाने वाले मननानवानी के लिए मातम करना देश के पैसे से चलने वाली एक यूनिवर्सिटी के अंदर आखर किसी की हिम्मत कैसे हो गई ये करने की गैंपर्स के अंदर देश विरोधी गतिविदी को लेकर एम यू प्रशासन पर सवाल उठना लाजमी है लेकिन प्रशासन पहले ही सफाई देने में जुट गया सवाल तो ये उठता है कि आखर आतंकवादियों के लिए सहन उभूती रखने वाले चात्रों पर आखर एम यू प्रशासन सखती क्यों नहीं बरत रहा शोक सभा के लिए डेड़ सो चात्र जुटे तो फिर कारवाई नौ पर ही क्यों इसी साल देश के बटवारे के लिए जिम्मेदार जिना की तस्वीव लगाने पर एम यू की पहले ही काफी धूतु हो चुकी है अब आतंकी के समर्थन में श्रधानजली सभा को लेकर बीजेपी सांसत सतीश गौतम ने मोचा खोल दिया है इनवर्स्टी में पढ़ने वाले चात्र जो कस्मीर के चात्र हैं और जो वहाँ पर नवाज पढ़ना चाते हैं उसके पच्च में ऐसे जो बच्चों को चिन्नित करके उनको यहां से निकाला जाए बूल लूप से जम्मु कश्मीर के कुपवारा का रहने वाला आतंकवादी मननानवानी पहले एम्यू का रिसर्च स्कॉलर था अपनी रिसर्च के लिए कभी आवाड जीतने वाला मन्नानवानी कलम की जगा देश के खिलाफ बंदूक उठाने का अंजाम भूगच चुका है अब बारी है देश के खिलाफ नारे बाजी करने वालों की ये है एबी बी नियूज आपको रखे आगे